Hello friends, hope all of you are good. आज कल टॉर्रेंस पर लगे बैन की नियुस काफी वाइरल है, बस आज हम उसी पर बात करेंगे. खाली में इंडियन गवर्मेंट ने काफी सकती दिखाते हुए अपना जज़्ज्मेंट दिया है और उसके favor में जो order निकाले हैं, उसमें अगर कोई भी individual illegal content, copyrighted content को देखता है या डाउनलूड करता है, तो उसको 3 साल की सजा और 3 लाग तक कर जुर्माना हो सकता है. वेबसाइट को access करने में कोई भी individual culprit नहीं माना जाएगा, initially या order जब निकाले गए थे तो कुछ news ऐसी थी कि access करने पर भी आपको book किया जा सकता है, जबकि ऐसा नहीं है, उसको misinterpret किया गया था, अगर मैं जुलाई stats की बात करूँ, तो approximate 134 links, 134 web links और URL को code ने ban करके करने की बात की थी, and काफी strict order दिये थे सभी service providers को कि अगर कोई भी individual try करता है, torrent links को access करने के लिए, तो उसको एक detailed message मिलना चाहिए, जो काफी informative हो, और ये बताए कि ये illegal action है, और उसको pursue नहीं करना चाहिए, तो ये जो, जिस message की मैं बात कर रहा हूँ, वो ये message है, detailed में, जिसके अं प्लस imprisonment for 3 years and fine up to 3 lakhs, प्लस ये भी mention किया है कि viewing, downloading, exhibiting or duplicating an illicit copy of the contents, ये एक punishable offense होगा, इसके अलग अगर हम देखे तो आजकल एक farewell message भी आ रहा है, अगर आप किसी भी torrent website को access करें तो, देखे, ये individual का नजरिया है कि ऐसे orders को वो favorable way में देखे या against में, बड अगर हम एक generic outlook की बात करें, तो एक right step है government की तरफ से, अगर हम अपना ही example लें, तो अगर हम कोई movie बनाते हैं या song compose करते हैं और वो पहले ही leak हो जाए, तो हमको emotionally भी hurt होगा और financially भी, अब मैं ये बता दूँ कि from where it got fire, अभी हाली में कई movies release date से पहले leak हो गई थी, जिससे definitely उनके makers को hurt हुआ थ और उन में से एक movie थी, डिशुम, जिसके makers ने Mumbai high court anti-piracy application दी थी, तभी court ने order दिये, कि जितने भी ये links हैं, ये ban होने चाहिए, block होने चाहिए, and with a detailed message, जो viewers को समझा सके, कि it's all about the provision of the copyright act, बट केवल movies makers को financial law से बचाने के लिए नहीं, ये decision लिया गया था, बलकि अगर आप ऐसे websites को access करते हैं, चाहे movies को download करने के लिए, softwares को download करने के लिए, तो काफी possibilities होती हैं कि malwares and ransomwares के capture होने कि आपके system में और phone में, because ये places का भी prone होती हैं, attacks के लिए, तो in a nutshell, अगर आप किसी भी नई movie को या album को torrent डाउनलोड करते हैं, then you will end up in a serious trouble, so please avoid it and watch it in a theater to get its experience, I'll personally advise you not to visit such website, so it means, अगर आप कोई भी नई movie आती है, तो आपको वो theater में जाके पैसे खर्च के देखनी होगी, I believe आपको ये video पसंद आया होगा, जिसमें मैंने आपके साथ ये torrent की latest information शेर करिए, तो प्लीज इस video को शेर कीजिए, और अगर आपने भी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कीजिए, Thanks again, Bye Bye